दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि हमारे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, इसके लिए आपको हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ये वाला सब्सक्राइब का बटन आपको रेड कलर में दिख रहा होगा। एक बार आपने इसको सब्सक्राइब कर लिया तो ये ऑटोमेटिकली ग्रे कलर में कन्वर्ट हो जाएगा और इसके हिसाब से आप अपनी नोटिफिकेशन को एडजस्ट कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, आपने हमेशा देखा होगा कि हमारे देश में कोई आपदा आती है, कोई परेशानी आती है, तो हमेशा जो हमारे आर्म्ड फोर्सेज हैं और उनसे रिलेटेड जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो हमेशा हम सामने आते हैं और हमारे देश के लिए मदद करते हैं। तो रिसेंटली यहाँ पर देखा गया है कि डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा एक Sardar Vallabh Bhai Patel Covid hospital बनाया गया है दिल्ली के अंदर। सिर्फ 12 दिनों में, जी हाँ, सिर्फ 12 दिनों में 1000 बेड के कैपेसिटी का ये हॉस्पिटल बनाया गया है। लेकिन मैं बता दूं यहाँ पर ये 1000 बेड या फिर 12 दिन की बात नहीं है। मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि कितने सारे स्टेट ऑफ the art यहाँ पर फैसिलिटीज प्रोवाइड किए गए हैं इस पर्टिकुलर हॉस्पिटल में, और वो भी इसको कंप्लीट किया गया है सिर्फ 12 दिन के अंदर। तो काफ़ी कुछ जानने को है अगेन इस वीडियो में हम इस पूरे हॉस्पिटल के बारे में जानेंगे। जल्दी से चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है, StudyIQ है आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो जैसा कि दोस्तों आप इस न्यूज़ में देख सकते हो, Delhi's thousand bed Covid hospital built in less than two weeks. तो यहाँ पर सबसे पहले हम थोड़ा सा हॉस्पिटल के बारे में जान लेते हैं कि इसका नाम आप ध्यान रखिएगा Sardar Vallabh Bhai Patel Covid hospital है। और अगर आप दिल्ली में रह रहे हैं तो जो दिल्ली का एयरपोर्ट है डोमेस्टिक टर्मिनल टी वन, उसके पास ये पर्टिकुलर मार्ग है उलन बतर मार्ग, वहां पर ये बनाया गया है टेम्पररी हॉस्पिटल। ध्यान रखिएगा ये परमानेंट नहीं है, ये टेम्पररी है। थाउजेंड बेड का मेडिकल सेंटर है और ये फैला हुआ है करीब पच्चीस हजार square metres of Indian Air Force land. तो हमारी जो इंडियन एयरफोर्स का लैंड है वहां पर ये बनाया गया है और ये पेशेंट्स के लिए खोल दिया गया है फ्रॉम नाइन्थ ऑफ जुलाई। अब इसको बिल्ड किसने किया है? डेफिनेट सी बात है, मैंने आपको बताया DRDO के द्वारा बिल्ड किया गया है from scratch in just twelve days. लेकिन इसके साथ साथ यहाँ पर जो हमारी यूनियन होम मिनिस्ट्री है, हेल्थ मिनिस्ट्री है और प्लस जो टाटा सन्स हैं वो भी इसके अंदर शामिल हैं। अब इसको बनाने की फंडिंग कहाँ से आई है तो मैं बता दूं कई सारे कंपनीज के द्वारा यहाँ पर जो फंडिंग है वो दिया गया है। प्लस यहाँ पर जो डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन में जो एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं उनकी एक दिन की सैलरी भी यहाँ पर इस हॉस्पिटल को बनाने में कंट्रीब्यूट की गई है। इसका इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस क्यों है दोस्तों, क्योंकि मैं बता दूं कि इस थाउजेंड बेड के हॉस्पिटल में यहाँ पर जो 250 करीब 25% जो बेड है वो अकेले आईसीयू का है। ठीक है, आपको पता ही होगा कि covid-19 अगर कोई coronavirus किसी को हो जाता है तो वहाँ पर सबसे बड़ी जो दिक्कत आती है वो है सांस लेने की। तो यहाँ पर जो वेंटिलेटर्स हैं, आईसीयू है, उसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। तो सोचिए सिर्फ यही 250 आईसीयू बेड्स बनाने की वजह से जो दिल्ली की कैपेसिटी है आईसीयू बेड की वो अकेले 11% बढ़ गई है। तो यहाँ पर जब क्रिटिकल सिचुएशन अगर सामने आएगा आगे चलकर तो ये जो आईसीयू बेड्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा मदद कर सकते हैं। और इसी चीज़ को जो दिल्ली के चीफ मिनिस्टर हैं अरविंद केजरीवाल साहब, उन्होंने भी यहाँ पर ये लिखा कि for now there is no scarcity of hospital beds. Overall वो कह रहे हैं कि हॉस्पिटल बेड्स की हमारे यहाँ अभी स्कैरसिटी नहीं है, कमी नहीं है, लेकिन जो प्रॉब्लम है वो है हमारे आईसीयू बेड्स की। तो यहाँ पर आगे चलकर अगर कोई भी क्रिटिकल सिचुएशन आता है, अगर स्पाइक होता है केसेस, तो यहाँ पर ये जो आईसीयू बेड्स हैं वो बहुत ज़्यादा मददगार साबित हो सकते हैं। अब यहाँ पर इस हॉस्पिटल में कौन-कौन भर्ती हो सकता है? देखिए, अगर कोई भी पर्सन है, पेशेंट है जो coronavirus पॉजिटिव है तो वो जाके यहाँ पर एडमिट हो सकता है, लेकिन ज़रूरत है कि उसके पास टेस्ट रिपोर्ट होनी चाहिए प्रॉपर। अगर टेस्ट रिपोर्ट है और आप coronavirus से संक्रमित हो तो आप वहाँ पर जा सकते हो, आपका पूरा इलाज यहाँ पर फ्री में किया जाएगा। अगर मैं यहाँ पर मेडिकल प्रोफेशन पर्सनल की बात करूँ इस हॉस्पिटल में, तो ये 1000 बेड के हॉस्पिटल में 146 डॉक्टर्स अवेलेबल होंगे जो कि आएंगे from directorate general armed forces medical services, और यहाँ पर जो आर्म्ड फोर्सेज मेडिकल कॉलेज है पुणे में, वहाँ से ये डॉक्टर्स आएंगे। तो आप सोच सकते हैं कि ये जो हॉस्पिटल है इसको पूरा तरह से जो गवर्न है वो हमारी आर्म्ड फोर्सेज ही कर रही हैं। प्लस साथ में यहाँ पर 50 nursing staff, paramedical staff, supporting staff, ये सारे भी अवेलेबल होंगे। अब क्या यहाँ पर coronavirus का टेस्ट किया जाएगा? आरटीपीसीआर, आपको पता है कि जो coronavirus का सबसे बेस्ट टेस्ट होता है वो होता है आपका आरटीपीसीआर, जिसमें थोड़ा टाइम भी लग सकता है। लेकिन यहाँ पर इस हॉस्पिटल में इसको डेफिनेटली टेस्ट किया जाएगा। सबसे पहले जो पेशेंट है उसके सैंपल्स लिए जाएंगे और उसको कलेक्ट कर कर भेजा जाएगा defence institute of physiology and allied sciences, यहाँ पर भेजकर, और विद इन फ्यू आवर्स यहाँ पर जो टेस्ट है उसके परिणाम दे दिए जाएंगे। इस हॉस्पिटल के बारे में और मैं दोस्तों आपको बताता हूँ। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये 1000 बेड का हॉस्पिटल है और इसको टोटल 4 पार्ट्स में बांटा गया है, 250 बेड्स, 250, 250 और 250। तो यहाँ पर ये टोटल 4 हैंगर्स हैं, जैसे कि आप देख सकते हो इस तरह का हॉस्पिटल का कुछ स्ट्रक्चर है और ये टोटल 4 हैंगर्स दिखेंगे आपको इस तरह के। और इसमें जो एक अकेला जो हैंगर है वहाँ पर आपको 250 आईसीयू बेड वाला टोटल मिलेगा, जो कि मैंने बताया बहुत ज़्यादा अगेन इंपॉर्टेंट होगा। और ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि यहाँ पर आपको याद होगा रिसेंटली जो गलवान वैली में इंसिडेंट हुआ था, जहाँ पर हमारे 20 जवान वीर गति को प्राप्त हुए थे, तो उसमें जो कर्नल थे, आपने नाम सुना होगा संतोष बाबूजी, तो उनके उनके नाम से ये पर्टिकुलर जो हैंगर है, आईसीयू वार्ड है, वो उन्हीं के नाम पर रखा गया है। और बाकी के भी जो 3 हैंगर्स हैं वो भी अलग-अलग जो सोल्जर्स हैं जो हमारे वीर गति को प्राप्त हुए थे उनके नाम पर रखा गया। उनके नाम आप देख सकते हो, सतनाम सिंह जी, नुदूराम सोरेन जी और मनदीप सिंह जी, इन सभी के नाम पर ये सारे वार्ड्स रखे गए हैं। अब जैसा कि मैं आपसे बता रहा था कि इसमें कई सारे यूनिक फीचर्स हैं इस पर्टिकुलर हॉस्पिटल में। आप सोच के देखिए, सिर्फ 12 दिन के अंदर बनाया ये हॉस्पिटल, ये totally central air conditioning hospital है और इसके अंदर आपको इंटरनल नेगेटिव प्रेशर ग्रेडियंट दिखेगा। इसका मतलब क्या है बेसिकली कि जो एयर है इसके अंदर वो रिसर्कुलेट ना हो सके हॉस्पिटल के अंदर ही, ठीक है। यहाँ पर प्रॉपर क्रॉस इन्फेक्शन का खतरा ना हो, जो एयर है वो प्रॉपर तरीके से मूव करता रहे। क्योंकि आपने देखा होगा जो यूजुअल हॉस्पिटल्स होते हैं बाकी, वहाँ पर जो एयर होता है वो बार बार रिसर्कुलेट होता रहता है हॉस्पिटल के अंदर, जिसकी वजह से यहाँ पर जो coronavirus का संक्रमण का खतरा है वो और ज़्यादा बढ़ जाता है हॉस्पिटल के अंदर। तो आपने यूजुअली सुना होगा कि यहाँ पर हॉस्पिटल में भी एयर कंडीशंस को बंद किया गया है ताकि इस तरह के जो संक्रमण का खतरा है वो यहाँ पर ना रहे। लेकिन ये वाला जो हॉस्पिटल है, जैसा मैंने बताया, यहाँ पर इंटरनल नेगेटिव प्रेशर ग्रेडियंट की फैसिलिटी दी गई है ताकि अगर कोई यहाँ पर एयर में वायरस है तो उसको थ्रो आउट किया जाएगा और लगातार इसके अंदर आपको फ्रेश एयर मिलता रहेगा ताकि यहाँ पर किसी भी प्रकार का क्रॉस कंटामिनेशन का खतरा ना हो। प्लस यहाँ पर क्रायोजेनिक मेडिकल ऑक्सीजन टैंक की भी फैसिलिटी दी गई है। जी हाँ, मैं बता दूं कि यहाँ पर आपको पता है, जैसा मैंने बता रहा था कि covid 19 के समय सबसे बड़ी जो मेजर इशू होती है वो होती है ब्रीथिंग में। तो यहाँ पर जो आईसीयू बेड्स हैं, वेंटिलेटर्स हैं, वो काफ़ी ज़्यादा चाहिए होता है। तो यहाँ पर उसके लिए लगातार ऑक्सीजन की सप्लाई होनी चाहिए। इसलिए ये जो पर्टिकुलर टैंक है vertical cryogenic medical oxygen tank होगा, जिसके थ्रू जो हजार पेशेंट्स हैं वो चार दिन तक लगातार ऑक्सीजन ले सकते हैं। ऐसा यहाँ पर एनफ ऑक्सीजन रखा गया है। और प्लस इसकी खास बात यह भी है कि यहाँ पर ये जो ऑक्सीजन टैंक है इसको चारों हैंगर्स में पाइपलाइन के थ्रू जोड़ा गया है और जो हर एक बेड है, सिर्फ आईसीयू बेड में नहीं, यहाँ पर जितने भी थाउजेंड बेड हैं सभी के नीचे यहाँ पर एक कियोस्क सा बनाया गया है ताकि अगर किसी को भी तुरंत ऑक्सीजन की सप्लाई की जरूरत हो वो तुरंत यहाँ पर दी जा सकती है। अगर इस हॉस्पिटल के अंदर मेडिकल इक्विपमेंट्स की बात करें तो नॉर्मल जितने भी मेडिकल इक्विपमेंट्स होते हैं वो तो हैं ही हैं। प्लस साथ में यहाँ पर मैं बता दूं कि ये जो ढाई सौ आईसीयू वेंटिलेटर बेड्स हैं इसको प्रोक्योर किया गया है DRDO के द्वारा थ्रू पीएम केयर फंड। जो पीएम केयर फंड लिया था उसमें से कुछ कंट्रीब्यूट किया गया है इसके थ्रू। प्लस यहाँ पर जो वेंटिलेटर्स हैं काफी हद तक ये हमारा आत्मनिर्भर भी है क्योंकि भारत इलेक्ट्रॉनिक्स के आ, साथ बनाया गया है और प्लस साथ में यहाँ पर जो सिंगापुर की कंपनी है एजीवीए टेक, उनके द्वारा भी इसमें कंट्रीब्यूशन की गई है। प्लस साथ में यहाँ पर फार्मेसी भी दी गई है, प्रोवाइड की गई है मेडिकल मेडिसिन की facility by Apollo pharmacy at the site itself. और प्लस यहाँ पर मेडिकल इक्विपमेंट्स की बात करें तो चार मेडिकल रोबोट ट्रॉलीज भी हैं इस पर्टिकुलर हॉस्पिटल के अंदर। और ये रोबोट ट्रॉलीज क्या करेंगे, डिस्टेंस के थ्रू ही, रिमोट कंट्रोल के थ्रू ही यहाँ पर इनको ऑपरेट किया जा सकेगा। फूड प्रोवाइड करना है, मेडिसिन प्रोवाइड करना है तो यहाँ पर विदाउट फिजिकल कॉन्टैक्ट के आए बिना यहाँ पर पेशेंट्स को सर्व किया जाएगा। वो साथ में डॉक्टर्स के साथ वीडियो चैट भी कर सकते हैं। प्लस साथ में यहाँ पर एक और अच्छी फैसिलिटी दी गई है कि जो वेस्ट मैनेजमेंट है हॉस्पिटल का पूरा, वो भी ऑन साइट ही किया जाएगा। जैसे कि अगर बायोमेडिकल वेस्ट की बात करें तो जहां यहाँ पर जो भी हेल्थ मिनिस्ट्री के द्वारा प्रोटोकॉल है उसको फॉलो किया जा रहा है। प्लस यहाँ पर जो टॉयलेट्स के द्वारा जो भी वाटर होगा उसका जो सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट भी लगाया गया है हॉस्पिटल के साइट पर ही, और उसको यूवी रेस के साथ उसको ट्रीट किया जाएगा और बाकी चीज़ों में उसको इस्तेमाल किया जा सकता है, गार्डन या फिर किसी बाकी चीज़ों में। तो आई होप दोस्तों ये जो पूरा हॉस्पिटल था इसकी जितने भी फैसिलिटीज़ हैं यहाँ पर आपको जानने को मिला होगा। अगर आप कोर्स परचेज करना चाहते हैं StudyIQ ऐप पर आप जा सकते हैं। किसी भी इंक्वायरी के लिए आप मुझसे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पर जुड़िए, यहाँ पर भी मैं डेली एक एमसीक्यू डालता हूँ, आप स्टोरीज में जाकर प्ले कर सकते हो। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.